ओम शान्ती बी के चटपटी रसोई में आपका स्वागत है आज हम आपके लिए के आए बेशन की सबजी जिसको जुनका बोलते हैं और पेतला भी बोलते हैं जो कि एक महाराष्ट की एक सबजी है आप इसके लिए हमने यहापे लिया है पत्ता गोबी बारी कटा हुआ खींग और हराधनिया तो चलिए हम सुरू करते हैं बेशन का जुनका बनाना हम इसको जुनका बोलते हैं बेशन की सबजी भी बोलते हैं तो इसके लिए हमने यहापे लिया है सरसो का तेल तो हम यहापे इस सरसो का तेल डाल देते हैं तो हम यहाँ पे आड़ा चम्मस सरसो चार से पांच मिर्ची कटा हुआ अधरक और जो हमने कड़ी पत्ता लिया वो भी अधिनर डाल देंगे इसके साथ साथ इसमें हम आदा चम्मच हल्दी और आदा चम्मच देगी मिर्च अब हम इसमें पत्ता गोबी डाल देते हैं आप अगर पत्ता गोबी नहीं खाते हैं तो आप इसमें पालक भी डाल सकते हैं अगर आप बिना पालक और बिना पत्ता गोबी का बनाना चाहें तो वो भी आप बना सकते हैं इसको हम थोड़ी देर मना 2-4 मिनिट के लिए ढख देते हैं यह हमारी 4 मिनिट हो चुकी है अब हम इसमें थोड़ा सा हिंग डाल देते हैं और आदा चम्माचिस में हम नमक डाल देते हैं नमक आप अपने मिर्ची नमक आप अपने स्वादन उसार डालना अब जो हमने टमाटर पिसा हुआ लिया था वो इसके अंदर हम डाल देते हैं आप चाहे तो टमाटर काटके भी डाल सकते हैं तमाटर के साथ इसको पांच मिंट इसको पकने देते हैं फिर हम इसमें पानी डालेंगे यह पांच मिंट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं के टमाटर के साथ हमारी सबजी पक चुकी है अब हम इसके अंदर पानी डाल देंगे दो गिलास हम इसमें पानी डालेंगे यह दो गिलास हमने इसके अंदर पानी डाल दिया है अब इसको हम ठक देते हैं जब तक इसमें उबाल आए ये हमारा उबल चुका है पानी जो हमने डाला था अब हम इसके अंदर बेशन डालेंगे और बेशन को आपने एकदम से नहीं डालना है धीरे धीरे करके डालना है और हिलाते रहना है आपने बेशन को ऐसे हाथ में लेना है ऐसे और इसको धीरे धीरे ऐसे करके डालना है ऐसे धीरे-धीरे डालते जाएंगे और चलाते जाएंगे तो ये हमारी हमने बेशन जो डाला और चलाया तो ये हमने डाल दिया है तो अब हम इसको पांच मिन्ट के लिए ढख देते हैं ताकि बेशन पक जाए अच्छे से ये पांच मिन्ट हो चुके हैं अब हम इसको एक बार होर चला देते हैं तो ये हमारा बेशन की सबजी तयार है अब हम इसमें हरा धनिया डाल देते हैं और गैस को बंद कर देते हैं तो ये बेशन की सबजी तयार है तो अब हम इसको निकाल लेते हैं जैसे कि मैंने पहले भी बताया था कि हमारे यहाँ पे किसी भी सब्जी में लशन प्याज का इस्तेमाल नहीं होता है आप इसको बैसे बना सकते हैं और नमक और मिर्ची आप अपने स्वाद अनुसार रख सकते हैं तो यह हमारा बेशन की सब्जी एकदम तयार है तो हमारी यह वीडियो रेसिपी कैसी लगी यह हमें जरूर बताईएगा और आप इस सब्जी को जरूर ट्राई करें क्योंकि जब सब्जियां महंगी हो जाती हैं तो आप इसको बना सकते हैं और जब आप एक बार बनाएंगे तो आप इसको बार बनाएंगे और जो खाएगा वो कहेगा आज बेशन की सब्जी जरूर बनाओ ओम शान्ति